So hello everyone, तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं विद्युत धारा यानी Electric Current. और दोस्तों ये विद्युत धारा Electric Current का फर्स्ट पार्ट है, इसका और भी पार्ट हमारे चैनल पे अब कंटिन्यूस अपलोड होते रहेंगे। दोस्तों कुछ problem के कारण हमारे चैनल पे कुछ दिन वीडियो अपलोड नहीं हुआ, इसके लिए सो सॉरी। और फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हमारे चैनल पे और भी वीडियो पहले से अपलोड है, जैसे दोस्तों इतिहास, भूगोल और फिजिक्स के और भी कुछ चैप्टर के वीडियो अपलोड है। अगर आप लोग उन वीडियो को नहीं देखें तो हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, या उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फ्रेंड्स बिना किसी देरी के चलते अपने फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, तारों से आवेशों के प्रवाह को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए विद्युत धारा, ऑप्शन बी विद्युत शक्ति, ऑप्शन सी विभव, ऑप्शन डी कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए विद्युत धारा। दोस्तों तारों से आवेशों के प्रवाह को विद्युत धारा कहते हैं। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, पदार्थ कितने मौलिक कणों से बने होते हैं? ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी दो, ऑप्शन सी तीन, ऑप्शन डी चार। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तीन। दोस्तों पदार्थ तीन मौलिक कणों से बने होते हैं, पहला इलेक्ट्रॉन, दूसरा न्यूट्रॉन, तीसरा प्रोटॉन। दोस्तों इन तीनों कणों को पदार्थ का मौलिक कण कहा जाता है। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, ऋण आवेश को क्या कहते हैं? Option A electron, option B proton, option C neutron, option D कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इलेक्ट्रॉन। दोस्तों इलेक्ट्रॉन को ऋण आवेश कहा जाता है। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों, धन आवेश को क्या कहते हैं? Option A electron, option B proton, option C neutron, option D कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रोटॉन। दोस्तों धन आवेश को प्रोटॉन कहते हैं। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, किसी भी परमाणु के नाभिक में क्या क्या होता है? Option A electron proton, option B proton neutron, option C electron neutron, option D कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रोटॉन न्यूट्रॉन। दोस्तों तो किसी भी परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, नाभिक के इर्द गिर्द निश्चित कक्षाओं में कौन चक्कर लगाता है? Option A electron, option B proton, option C neutron, option D कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इलेक्ट्रॉन। दोस्तों नाभिक के इर्द गिर्द निश्चित कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता है। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, किसी परमाणु का विद्युत उदासीन कैसे होता है? ऑप्शन ए इलेक्ट्रॉन बराबर प्रोटॉन, ऑप्शन बी इलेक्ट्रॉन बराबर नहीं प्रोटॉन, ऑप्शन सी इलेक्ट्रॉन बड़ा प्रोटॉन छोटा, ऑप्शन डी इलेक्ट्रॉन छोटा प्रोटॉन बड़ा। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन इलेक्ट्रॉन बराबर प्रोटॉन। दोस्तों किसी परमाणु का विद्युत उदासीन इलेक्ट्रॉन बराबर प्रोटॉन होता है तब उस परमाणु का विद्युत उदासीन होता है। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों, जब कोई परमाणु अपना इलेक्ट्रॉन खो देता है तो उस पर किस प्रकार का आवेश उत्पन्न होता है? तो ऑप्शन ए धनावेशित, ऑप्शन बी ऋणावेशित, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए धनावेशित। दोस्तों जब कोई परमाणु अपना इलेक्ट्रॉन खो देता है तो उस पर धनावेशित आवेश उत्पन्न हो जाता है। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, किसी परमाणु के द्वारा इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने पर उस पर किस तरह का आवेश उत्पन्न हो जाता है? तो ऑप्शन ए धनावेशित, ऑप्शन बी ऋणावेशित, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ऋणावेशित। दोस्तों जब कोई परमाणु अपना इलेक्ट्रॉन खोता है तो उस पर धनावेशित आवेश उत्पन्न होता है, और जब कोई परमाणु इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो उस पर ऋणावेशित आवेश उत्पन्न होता है। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, आवेश कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी दो, ऑप्शन सी तीन, ऑप्शन डी चार। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दो। दोस्तों आवेश कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों? दो प्रकार के होते हैं, एक धन आवेश और दूसरा ऋण आवेश। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, जब दो वस्तुओं के बीच आवेशों का हस्तांतरण होता है तो आवेश रहते हैं, ऑप्शन ए घटते रहते हैं, ऑप्शन बी बढ़ते रहते हैं, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी संरक्षित। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी संरक्षित। दोस्तों जब दो वस्तुओं के बीच आवेश का हस्तांतरण होता है तो आवेश संरक्षित रहते हैं। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, विद्युत के आधार पर पदार्थ कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी दो, ऑप्शन सी तीन, ऑप्शन डी चार। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दो। दोस्तों विद्युत के आधार पर पदार्थ दो प्रकार के होते हैं, पहला चालक, दूसरा कुचालक। नेक्स्ट दोस्तों, वे पदार्थ जो आवेश को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने में सक्षम हो क्या कहलाता है? ऑप्शन ए चालक, ऑप्शन बी कुचालक, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चालक। दोस्तों वे पदार्थ जो आवेश को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाता है या ले जाने में सक्षम होता है उसे चालक कहते हैं। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। वह पदार्थ जो आवेश को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने में सक्षम नहीं हो क्या कहलाता है? ऑप्शन ए चालक, ऑप्शन बी कुचालक, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कुचालक। दोस्तों वे पदार्थ जो आवेश को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में सक्षम नहीं हो कुचालक होता है। और दोस्तों जो आवेश को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में सक्षम हो उसे चालक कहते हैं, और जो सक्षम नहीं हो उसे कुचालक कहते हैं। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ विद्युत का चालक है? ऑप्शन ए कांच, ऑप्शन बी रेशम, ऑप्शन सी शुद्ध जल, ऑप्शन डी सोना। तो, तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सोना। तो दोस्तों निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ विद्युत का चालक है दोस्तों? तो सोना। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, शुद्ध जल विद्युत का क्या होता है? ऑप्शन ए चालक, ऑप्शन बी कुचालक, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कुचालक। दोस्तों शुद्ध जल विद्युत का कुचालक होता है। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। अनंत से किसी बिंदु पर किसी इकाई आवेश को लाने में किया गया कार्य को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए विद्युत विभव, ऑप्शन बी विद्युत धारा, ऑप्शन सी विद्युत शक्ति, ऑप्शन डी विद्युत ऊर्जा। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए विद्युत विभव। दोस्तों अनंत से किसी बिंदु पर किसी इकाई आवेश को लाने में किया गया कार्य को विद्युत विभव कहते हैं। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्नलिखित में कौन सही है? ऑप्शन ए वी बराबर Q by V, option B V बराबर W by Q, option C one by V बराबर डब्लू बाई क्यू और डी में कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वी बराबर डब्लू बाई क्यू। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, विद्युत विभव का एसआई मात्रक क्या होता है? Option A coulomb by joule, option B coulomb into joule, option C one by coulomb into joule, option D joule by coulomb. तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा option D joule by coulomb. दोस्तों विद्युत विभव का एसआई मात्रक जूल बाय कूलम होता है। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, विद्युत विभव का मात्रक क्या होता है? Option A volt, option B coulomb, option C newton, option D watt. तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वोल्ट। दोस्तों विद्युत विभव का मात्रक वोल्ट होता है। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है? Option A volt, option B watt, option C coulomb, option D कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कूलम। दोस्तों आवेश का एसआई मात्रक कूलम होता है। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, अनावेशित वस्तु का विभव होता है। ऑप्शन ए शून्य, ऑप्शन बी धनात्मक, ऑप्शन सी ऋणात्मक, ऑप्शन डी कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए शून्य। दोस्तों अनावेशित वस्तु का विभव शून्य होता है। अनावेशित मतलब दोस्तों जिस पर कोई आवेश ना हो। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, धनावेशित वस्तु पर कैसा विभव होता है? ऑप्शन ए धनात्मक विभव, ऑप्शन बी ऋणात्मक विभव, ऑप्शन सी शून्य, ऑप्शन डी कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ए धनात्मक विभव। दोस्तों धनावेशित वस्तु पर धनात्मक विभव होता है। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों, ऋणावेशित वस्तु पर कैसा विभव होता है? तो ऑप्शन ए धनात्मक विभव, ऑप्शन बी ऋणात्मक विभव, ऑप्शन सी शून्य, ऑप्शन डी कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ऋणात्मक विभव। दोस्तों ऋणात्मक वस्तु, ऋणावेशित वस्तु पर कैसा विभव होता है दोस्तों? तो ऋणात्मक विभव होता है। दोस्तों धनावेशित वस्तु पर धनात्मक विभव होता है और ऋणावेशित वस्तु पर ऋणात्मक विभव होता है। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, दो धनात्मक आवेश आपस में क्या करते हैं? ऑप्शन ए आकर्षण, ऑप्शन बी विकर्षण, ऑप्शन सी जुड़ता है, ऑप्शन डी घटता है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विकर्षण। दोस्तों दो धनात्मक आवेश आपस में विकर्षण करते हैं।
नेक्स्ट है दोस्तों, दो धनात्मक आवेश आपस में क्या करते हैं? ऑप्शन ए आकर्षण, ऑप्शन बी विकर्षण, ऑप्शन सी जुड़ता है, ऑप्शन डी घटता है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विकर्षण। दोस्तों दो धनात्मक आवेश आपस में विकर्षण करते हैं और दो ऋणात्मक आवेश भी आपस में विकर्षण करते हैं। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों, दो समान आवेश आपस में क्या करते हैं? ऑप्शन ए आकर्षण, ऑप्शन बी विकर्षण, ऑप्शन सी जुड़ता है, ऑप्शन डी घटता है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विकर्षण। दोस्तों इन तीनों क्वेश्चन का एक मेन पॉइंट है दोस्तों कि समान आवेश यानी दो समान आवेश आपस में विकर्षण करते हैं। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, दो असमान आवेश आपस में क्या करते हैं? ऑप्शन ए आकर्षण, ऑप्शन बी विकर्षण, ऑप्शन सी घटता है, ऑप्शन डी जुड़ता है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आकर्षण। दोस्तों दो असमान आवेश आपस में क्या करते हैं दोस्तों? तो आकर्षण करते हैं और दो समान आवेश आपस में विकर्षण करते हैं। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, आवेश हमेशा किस दिशा में प्रवाह होता है? ऑप्शन ए धनात्मक से ऋणात्मक, ऑप्शन बी ऋणात्मक से धनात्मक, ऑप्शन सी धनात्मक से धनात्मक, ऑप्शन डी धनात्मक, ऑप्शन डी ऋणात्मक से ऋणात्मक। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ऋणात्मक से धनात्मक। दोस्तों आवेश हमेशा ऋणात्मक से धनात्मक की दिशा में प्रवाह होता है। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, वी ए बी बराबर क्या होता है? तो option A V A plus V B बराबर, ऑप्शन ए में है V A plus V B, option B में वी ए गुना वी बी, ऑप्शन सी में है V A minus V B, option D में है कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा option C V A minus V B. दोस्तों वी ए बी बराबर होता है V A minus V B. तो दोस्तों आज बार इतना ही, और आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में बताएं। और दोस्तों अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, जब तक जय हिंद।